हेलो दोस्तों, मैं हूं Rakesh Sharma image maker TV channel से, और आप देख रहे हैं आपका अपना channel image maker TV channel. दोस्तों, पिछली वीडियोस के अंदर हमने बताया कि RX 100 की स्पीड के बारे में बात की, यानी कि स्पीड मीटर की बात की कि कौन सा स्पीड मीटर होता है ओरिजिनल और कौन सा हमें इस्तेमाल करना चाहिए और कौन सा मार्केट में मिल रहा है। उसके बाद हमने जो नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताया कि स्पीड में गाड़ी भागेगी तो सही, लेकिन उसे कंट्रोल करने के लिए हमें ब्रेक शू भी अच्छी क्वालिटी के, अच्छी कंपनी के ही चाहिए, अच्छी क्वालिटी मेन बात है उसकी चाहिए। अब हम चलिए हम बात करते हैं आज ऐसे पार्ट की, अगर वो पार्ट खराब हो जाए तो साहब <laughs> उसको ठीक करना या उसको नया मिलना या पुराना मिलना बहुत मुश्किल है। अगर वो पार्ट खराब हो गया तो अब देखिए कि उस गाड़ी को हमें क्या करना पड़ेगा, कबाड़ में खड़ा करना पड़ेगा। अरे दिल पे लगती है ना। अब जिस गाड़ी को जिसको हम प्यार करते हैं और उसे कबाड़ में फेंकना पड़े तो कितना दुख होता है, होता है ना। तो चलिए उसी सोल्यूशन को आज हम करते हैं कि अगर वो पार्ट किसी भी भाई का, किसी भी RX 100 लवर का, अगर उसकी गाड़ी का वो पार्ट खराब हो जाता है तो हमें क्या करना चाहिए। अब सोच में आप पड़ गए होंगे कि ये शर्मा जी कौन से पार्ट की बात कर रहे हैं। अरे साहब, आप भी अपने घोड़े दौड़ाइए और सोचिए ऐसा कौन सा पार्ट है गाड़ी का कि अगर वो खराब हो गया या उसको जंग लग गया या वो टूट गया या वो काम नहीं कर रहा तो फिर गाड़ी ही बेकार हो जाएगी। मैंने इतने हिंट दे दिए आपको, लेकिन फिर भी चलिए कोई बात नहीं, इतने अगर आपको ध्यान आता है, किसी भी भाई को अगर ध्यान आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकता है। चलिए करिए, आप कीजिए कमेंट और मैं बताता हूं आपको। वो पार्ट है, जैसे इंसान होता है, इंसान की जो रीढ़ की हड्डी होती है उसके ऊपर पूरी बॉडी टिकी होती है, ऐसे ही गाड़ी के अंदर, किसी भी व्हीकल के अंदर वो चेसी होता है, है ना। <laughs> चेसी होता है। अब किसी भी गाड़ी का अगर चेसी मान लीजिए खराब हो गया, उसको जंग लग गया या वो कहीं से टूट गया, बहुत दुख होता है। अब करें क्या करें। ऐसे बहुत लोग भाइयों के हमारे पास फोन आते हैं, भाई शर्मा जी हमें कोई, हमारा चेसी हमारा खराब हो गया, हमें चेसी चाहिए, चेसी चाहिए। देखिए भाई लोगों, नया तो मिलता नहीं भाई, हमारी नॉलेज में तो मिलता नहीं, अब कोई और कहां से मिले उसका हम कुछ कहते नहीं। हमारी नॉलेज में नया चेसी नहीं मिलता है, चेसी के ऊपर नंबर होता है, बाकायदा कंपनी से ही निकलता है, जिसके ऊपर नंबर होगा उतने ही चेसी निकलते हैं, ऐसे चेसी नहीं मिलते हैं। दूसरा फिर सेकंड ऑप्शन आ गया कि सेकंड हैंड। अब सेकंड हैंड जो है वो किसी गाड़ी के से मिल सकता है, किसी ने गाड़ी बेची हो, किसी कबाड़ी के पास हो, वहां से उसने उस गाड़ी को डिस्ट्रॉय किया हो, खोला हो, तोड़ा हो, उसमें से कोई चेसी मिल जाए तो मिल जाए, ये ऑप्शन है।
ये भी बहुत ही असंभव है मिलना, क्योंकि हर आदमी RX 100 से इतना प्यार करता है, इतना प्यार करता है कि उसको नहीं बेचना चाहता। इस बात को तो आप सब समझते ही हैं। तो अब हम करें तो करें क्या? देखिए, इसका एक ही सोल्यूशन है, आप चिंता ना कीजिए, हर चीज का रास्ता होता है, लेकिन यह है कि हमें सही दिशा, सही गाइडेंस की जरूरत होती है। तो मैं इस वीडियो का बनाने का सिर्फ मकसद यही है कि जिस भी भाई की चेसी अगर ख़राब हो जाती है या हो गई है तो वो चिंता ना करें, परेशान ना हो। अब किसी को इधर से उधर परेशान ना हो कि भाई हमें चेसी चाहिए और हमें वो ये नहीं मिल पाएगी। अगर कोई देता है या देता है वो मुझे नहीं मालूम। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि आप चिंता ना करें, उस चेसी को आपके शहर में, जिस भी शहर में आप रहते हैं, वहां पर कोई ना कोई अच्छा मैकेनिक होगा। उस मैकेनिक की सलाह से अच्छी तरह से उसको रेगमार से साफ कराइए। अगर जंग बहुत ज्यादा है तो उसे ग्राइंडर से भी साफ करा सकते हैं। जब साफ हो जाए तो अच्छी क्वालिटी का प्राइमर लगाइए, उसे अच्छी क्वालिटी के पेंट से पेंट कीजिए। मैं दावे के साथ कहता हूं कि वो बिल्कुल उसके अंदर एक तरह से दोबारा से जान आ जाएगी। अगर बिल्कुल ही खत्म हो चुका है, देखिए अगर थोड़ा बहुत जंग लगा है तो ऐसे आपका चल जाएगा, आपको दिक्कत नहीं है, परेशानी नहीं है, आप चिंता ना करें। अगर बिल्कुल ही वहां से टूट चुका है, इतना है कि वो चलने लायक ही नहीं है, तो उतने ही पोर्शन को आप कट करा दीजिए, दोनों साइड से, इधर से भी उधर से भी। और जो जितना बीच का टुकड़ा है जो खराब हो चुका है उसको उतने ही मोटे पाइप से उसे वेल्ड करा दीजिए। वेल्ड कराने के बाद उसे ग्राइंड करा लीजिए। ग्राइंड कराने के बाद में आप उस पर फिर अपना रेगमार से, उनसे प्राइमर से और पेंट करा के लगा दीजिए। एक तो जो ये पेंट और ये जो प्राइमर की बात है, उससे ग्राइंडर से उसको बिल्कुल वेल्डिंग को खत्म किया जा सकता है, नजर नहीं आएगा। देखिए, जो चीज पोर्शन खराब हो गया उसको चेंज कर सकते हैं, लोहे का है तो ऐसा नहीं कि भाई हमें जब नई चेसी मिलेगी या बिल्कुल ओरिजिनल मिलेगी तभी हम काम करें। जब जो चीज मिलती नहीं, जिसका कोई सोल्यूशन नहीं, तो उसका यही एक सोल्यूशन है, आप इसको इस तरीके से वहां करा सकते हैं। और भाई दोस्तों, एक बात और भी है, अगर आपके शहर में ये सुविधा नहीं हो पा रही है, इस तरह से चेसी तैयार नहीं हो पा रहा है, तो आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। हमसे सबसे बाद में कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि यहां आने का मतलब है आपको खर्चा ज्यादा पड़ेगा, क्योंकि जिस शहर में रहते हैं वहां से चेसी यहां आएगा, दिल्ली आएगा, फिर हम उसको तैयार करके आपको वापस भेजेंगे। आने जाने का जो खर्चा है, जो ट्रांसपोर्टेशन है, वो पड़ेगी आपको।
तो मेरी सलाह यही है कि आप अपने ही शहर के अंदर किसी अच्छे से मैकेनिक को पकड़कर ये काम कर लीजिए। अगर फिर भी आप कहते हैं कि साहब हमारे पास ऐसा कोई हमारे कांटेक्ट में मैकेनिक नहीं आ रहा जो इसको काम को सही तरीके से कर सके, तब उस स्थिति में आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। पर लेकिन ध्यान रहे कि आने जाने का खर्चा लगेगा, दो पैसे ज्यादा लगेंगे क्योंकि प्रॉपर काम होगा। अगर वो आप कर सकते हैं तो हमसे कांटेक्ट करें, अदरवाइज ये मैंने जो आपको रास्ता बताया है ये बहुत ही बेस्ट है। अच्छा दोस्तों, ये आपको कैसा लगा ये जो मैंने आपको बताया, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मुझे जरूर बताइएगा। मैं इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियो RX 100 के प्रति आपको आगे आने वाले समय में बनाते रहेंगे, दिखाते रहेंगे। और हाँ दोस्तों, जो पहली बार हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे चैनल पर आए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाएं। तो दोस्तों अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे, किसी नए पार्ट्स के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।